रेल्वे आर्पीअफ के द्वारा लगातार यात्रियों एवम उनसे समानों की रक्षा में भी मुस्तेदि दिखाई जा रही है नगर में railway RPF थाना प्रभारी राजीव कुमार के द्वारा railway station पर platform और station में रुकने वाले trainों के अंदर गंभीरता से जांच के लिए सक्ता देश दिया गया है किसी भी यातरी के साथ train के अंदर और platform पर किसी भी प्रकार की कोई बत्तमीजी करने पर सक्त कारवाई की जा रही है साथी साथ train के अंदर किसी भी यातरी का समान यदि छूट जाए तो उस समान को मालिक तक पहुँचाने का प्रयास किया जाएगा जिसका जीता जाकता उधारन अभी हाल ही में नजर आया है नागपूर के माध्यम से एक यातरी द्वारा 182 आर्पियक सहायता नंबर से सूशना प्राप्त हुई कि 36 गड़ एक्स्प्रेस की AC कोच B1 के बर्थ नंबर 43 में एक पॉलितिन में कागजात एवं पैसा गोंदिया स्टेशन में उतरने के बाद छूट गया सूशना के अधार पर प्रधान अरक्षक अमित जोगी के द्वारा गाड़ी की जांच की गई तो सफेज चादर के अंदर एक पॉलितिन पाई गई जिसमें आई कोड पैन कार्ड, ATM, एवं नोट का बंडल पाया गया जिसमें कुल 17,350 राशी पाई गई और प्राप समान को उसके मालिक को सुपुद्र किया गया इसके अलावा एक अन्य यात्री का चार्जिंग पॉइंट पर एपल कंपनी का आईपैट छूट जाने पर उसके मालिक को से सोफा गया दोनों ही सरानिय कारे के लिए समान के मालिकों के द्वारा डोंगरगड आरपियफ थाना प्रभारी श्री राजीव कुमार वो उनकी टीम को तहे दिल से शुक्रियादा किया गया समान के मालिकों के द्वारा Facebook और WhatsApp के माध्यम से डोंगरगड RPF के थाना प्रभारी वो उनकी टीम के द्वारा पूरी मानदारी वसतर्क्ता के साथ किये गए कारे की सरहना की गई नगर के रेलवे RPF थाना प्रभारी राजीव कुमार के आने के बाद रेलवे RPF के द्वारा लगातार सरानिय कारे किया जा रहा है रेलवे RPF यात्रियों के साथ साथ उनके समान की सुरक्षा में भी मुस्तेदी दिखा रहा है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए